नमस्कार दोस्तों, वीडियो में जो आप देख रहे हैं सफ़ेद मूसली का पौधा है। सफ़ेद मूसली एक शक्तिवर्धक जड़ी बूटी है, जिसका उपयोग आज के दिन बच्चे से लेकर बूढ़े तक कर रहे हैं। यह हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाकर हमें बलिष्ठ बनाने का काम करती है, कई रोगों से हमें बचाती है। तो आज की इस वीडियो में आप जानेंगे सफ़ेद मूसली का इस्तेमाल आप किस प्रकार कर सकते हैं और किन किन साथियों का इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। तो वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, सफ़ेद मूसली की जड़ें गांठ के तौर पर विकसित होती हैं। इनकी लंबाई तीन से पाँच इंच तक हो सकती है। इनको सुखाकर पाउडर बनाया जाता है। उस पाउडर का इस्तेमाल आप दो से पाँच ग्राम रोज़ाना कर सकते हैं या आप उस पाउडर का पाक बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को। इसका नियमित उपयोग आपको बलवान बनाएगा, रोगों से लड़ने की शक्ति आपके शरीर में पैदा कर देगा। दोस्तों, बात करते हैं किन किन साथियों का इसका उपयोग नहीं करना चाहिए या करें तो न के बराबर करें। दोस्तों, सबसे पहले जिन साथियों को कफ से संबंधित रोग रहते हैं वो इसका इस्तेमाल न करें, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है, ये कफ बढ़ाने का काम करती है, तो वो साथी तो इसका उपयोग न के बराबर करें या करने से बचें। दूसरा, जिन साथियों की पाचन शक्ति कमज़ोर है, भूख कम लगती है, वो भी इसका सेवन कम से कम करें या करने से बचें, क्योंकि ये पचने में काफ़ी समय लेती है और आपकी पाचन शक्ति अगर पहले से कमज़ोर है तो आपको और ज़्यादा दिक्कत परेशानी आ सकती है। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करके अपने साथियों तक पहुंचाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।